ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। दोस्तों, आप सभी का बहुत स्वागत है और आपका बहुत आभार है। आपको किस मंत्र का जप करना चाहिए, आपका गुरु मंत्र कौन सा है और आपके ग्रहों को आपके लिए फेवरेबल करें, उसके लिए आपको कौन सा मंत्र नियमित जप करना चाहिए जिससे आपको बहुत फ़ायदा मिले, आपको आपके जीवन में सुख, समृद्धि, धन, धान्य और सभी चीज़ें आए। जब हमारा मन उदास हो जाता है, जब हम हताश हो जाते हैं, जब किसी काम में हमें सफलता नहीं मिलती है, तब हमें ऐसा लगता है कि हम कुछ चीज़ें छोड़ रहे हैं। जब हमें ऐसा लगता है कि कुछ खालीपन है, तो मंत्र कई बार जीवन में खालीपन को भी भरते हैं और मंत्रों में बहुत शक्ति होती है, क्योंकि हर एक चीज़ का एक वाइब्रेशन होता है, नकारात्मक और सकारात्मक होता है। उदाहरण के लिए, जब आप किसी व्यक्ति से मिलकर आपको बहुत अच्छा लगता है, किसी व्यक्ति से मिलकर आपको बहुत बुरा लगता है, उसके वाइब्रेशन बिल्कुल नेगेटिव होता है। सेम वही प्रभाव होता है मंत्रों में कि जब आप मंत्रों के प्रयोग करते हैं तो उससे हमारे अंदर एक सकारात्मक वाइब्रेशन क्रिएट होता है और वो वाइब्रेशन हमारे जीवन पर, हमारे काम पर, सब जगह हमें उसके सकारात्मक परिणाम दिखाई देते हैं। तो आज आपको ये जानना जरूरी है कि आपको किन मंत्रों का जप करना चाहिए जो आपके लिए बहुत बहुत शुभकर है। दोस्तों, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल से नहीं जुड़े हैं, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। कमेंट्स में भोलेनाथ का कोई एक नाम लिखे और अगर ये वीडियो अच्छा लगे तभी इस वीडियो को लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। अगर अपनी कुंडली का विश्लेषण आप हमसे करवाना चाहते हैं, जीवन में कोई तकलीफ या परेशानी से वर्तमान में गुजर रहे हैं या कोई प्रश्न आपको बहुत ज़्यादा परेशान कर रहा है, तो स्क्रीन पर हमारे नंबर चल ही रहे हैं, व्हाट्सएप पर अपॉइंटमेंट लेकर हमसे बात कर सकते हैं। उसका फीस, उसका शुल्क लागू है। दोस्तों, सबसे पहला मंत्र है जो आपको जप करना चाहिए वो है आपका गुरु मंत्र। अब बहुत से लोगों ने गुरु बना लिए होंगे तो उनके मंत्रों का नियमित जाप करना चाहिए, क्योंकि ज़्यादातर लोग यही करते हैं, गुरु तो बना लिया लेकिन मंत्र को भूल जाते हैं, जप नहीं करते हैं। ये बहुत से लोगों में से दस में से सात लोग यही करते हैं, सिर्फ तीन ही लोग हैं जो गुरु के मंत्र का नियमित जाप करते हैं। तो अगर आपने गुरु मंत्र है आपके पास तो उसका नियमित जप करना चाहिए। दूसरा, अगर आपका जनेऊ हो चुका है, यज्ञोपवीत हो चुका है और जो मंत्र आपके कान में जब पंडित जी ने दिया था उस मंत्र का भी आपको जाप करना चाहिए। वो मंत्र कोई सा भी हो सकता है, वो आपको ही पता होगा, क्योंकि अगर आप उसका भी जाप नहीं कर रहे हैं तो कई सारे ग्रहों को आप डिस्टर्ब कर रहे हैं। चाहे एक ग्यारह बार, चाहे इक्कीस बार उस मंत्र का जरूर प्रयोग आप करें। तीसरा कि मान लीजिए आपने ना गुरु बनाए हैं, ना आपका गुरु मंत्र है, ना आपका यज्ञ पवित्र है, लेकिन फिर भी हमें मंत्र जप करना है, तब हमें कौन सा मंत्र जप करना होगा? सबसे पहला मंत्र हो चुका है जो सबसे साधारण और सरल, जो आप बहुत आसानी से बोल पाएँ, सबसे सरल है ओम नमः शिवाय, नमः शिवाय, सीताराम, ओम गणेशाय नमः। ये सब मंत्र है और ये सब छोटे-छोटे मंत्र नहीं है, इन मंत्रों का महत्व बहुत बड़ा है, लेकिन इनका जो वाणी है, जो इनका, इनके शब्द जो हैं वो सिर्फ बहुत कम है, तीन, चार या पाँच, इससे ज़्यादा नहीं है। तो इनके प्रयोग करने से आपको बहुत जल्दी एक सकारात्मक वाइब्रेशन आप क्रिएट करेंगे। तो अपने मन में हमेशा ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय की बस रट चलने दें, अपना काम करते रहें, लेकिन ये जब एक धुन जो है ये अपने मन में बना लें इस मंत्र की। आप देखेंगे कुछ ही दिनों में, कुछ ही पलों में आपके साथ चमत्कारिक परिणाम आपको देखेंगे, आपके अनुभव अलग हो जाएंगे। ओम नमः शिवाय।